हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम प्रज्ञा शर्मा है और पिछली बार मैं आपसे यही बात कर रही थी कि evolution हुआ तो है, मगर जब हम अपनी चारों तरफ देखते हैं तो हमें बहुत जगहों से इसका एविडेंस भी मिलता है कि हाँ वाकई इस तरह के चेंजेस लाइफ फॉर्म्स में बहुत पहले समय से अर्थ पर होते चले आए हैं। तो पिछली बार हमने पेलियंटोलॉजिकल एविडेंस यानी फॉसिल्स की बात की। फॉसिल्स में बहुत सारे ऐसे फेमस स्पेसिमेंट्स हमको मिले हैं जिनसे हमको बिल्कुल पक्का सबूत मिल जाता है कि हाँ evolution तो हुआ ही होगा। आज देखो रेप्टाइल्स और बर्ड्स को हम अलग-अलग क्लास में डालते हैं, लेकिन हमको आर्कियोप्टेरिक्स नाम का एक फॉसिल मिला जिसमें हमने देखा कि बर्ड और रेप्टाइल दोनों जैसे फीचर्स एक ही एनिमल के अंदर थे। तो इससे हमें अंदाज़ा तो लग ही गया कि सबसे पहले जब रेप्टाइल्स एग्जिस्ट करते थे तो उनमें कुछ ऐसे चेंजेस आए होंगे, कुछ ऐसी एवोल्यूशनरी चेंजेस देखे गए होंगे जिसकी वजह से बर्ड्स जैसे फीचर्स उनमें आने लगे। और इस फॉसिल को देखने के बाद तो हम यही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो रेप्टाइल्स पहले से एग्जिस्ट करते थे उन्हीं में से बर्ड्स निकली हैं, क्योंकि इसका सीधा-सीधा हमको फॉसिल मिल गया। एक रेप्टाइल था जिसमें बर्ड जैसे फीचर्स थे, उसके फेदर थे, उसकी बीक थी, लेकिन बीक के अंदर दांत भी थे। तो आर्कियोप्टेरिक्स जैसे स्पेसिमेंट्स को देखने के बाद, ऐसे पेलियंटोलॉजिकल एविडेंसेस को देखने के बाद हमें पक्का पता लग जाता है कि कुछ ना कुछ खिचड़ी तो इस अर्थ पे पकती आई है। जो लिविंग ऑर्गेनिज्म आज हमें एक दूसरे से बिल्कुल अलग नज़र आते हैं, एक नज़र में ही हम देख लेते हैं और कह देते हैं कि नहीं, इनका तो आपस में कोई लेना देना हो ही नहीं सकता, कहीं ना कहीं ये भी आपस में जुड़े हुए हैं। तो हमने फॉसिल्स की और एम्ब्रियोलॉजी की पिछली बार बात की थी, लेकिन फॉसिल्स को देखने के लिए भी हमको पास्ट की बात करनी पड़ेगी, क्योंकि ये ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के रिमेन्स हैं जो कि अब अर्थ पर नहीं पाए जाते। और उसी तरह से एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट भी हम अपनी आंखों के सामने नहीं देख सकते, अपेरेंट नहीं है, मगर हमारे पास evolution के ऐसे भी एविडेंसेस हैं जो कि हमारी आंखों के सामने जीते जागते लिविंग ऑर्गेनिजम्स में हमको नजर आते हैं। अगर हम क्लोजली उनकी एनाटॉमी और मॉर्फोलॉजी की सिमिलैरिटीज़ और डिसिमिलैरिटीज़ को ऑब्जर्व करें तो so comparative anatomy and morphology shows similarities and differences among organisms of today and those that existed years ago. Such similarities can be interpreted to understand whether common ancestors were shared or not. ये बात मैंने पहले भी बोली कि सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म हमारे एक ही जगह से निकले हैं, लाइफ का ओरिजिन बार-बार नहीं हुआ। ये एक चांस इवेंट था जो अर्थ पर एक बार हो गया और फिर उसी लाइफ से with the action of evolutionary forces over the course of time इतनी सारी बायोडाइवर्सिटी बनती चली गई और आज इतने सारे वेरिड लाइफ फॉर्म्स यहाँ पर इस्टेब्लिश हो गए हैं। लेकिन हम अगर दो बिल्कुल डिसिमिलर ऑर्गेनिजम्स को भी देखते हैं तो ये बात पक्की है कि उनका एंसेस्टर कहीं ना कहीं अर्थ की हिस्ट्री में किसी ना किसी पॉइंट पर कॉमन ज़रूर होगा। निकले दोनों एक ही जगह से होंगे, भले ही आज एक दूसरे से कितने अलग हो गए हों evolution के कारण। तो बस बात इतनी होती है कि जिसका जितना क्लोज एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप है, आपस में एनाटॉमी और मॉर्फोलॉजी को कंपेयर करने पे जितनी सिमिलैरिटी शो कर रहे हैं, समझ लो उनका कॉमन एंसेस्टर उतना ही रिसेंट है, थोड़ा कम समय पहले पाया जाता होगा।
और जो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा अलग लग रहे हैं, समझ लो कि क्योंकि इनकी एनाटमी और मॉर्फोलॉजी एक दूसरे से काफ़ी अलग हो चुकी है, मतलब बहुत पहले के ये लोग बिछड़े हैं, यानी इनका कॉमन एंसेस्टर बहुत ही पुराने ज़माने में पाया जाता होगा। इसका हमें बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल हमारी NCERT बुक ने दिया। इसने बोला for example whales, bat, cheetah and humans share similarities in the pattern of bones of fore limb. अब सारे के सारे अगर हम वर्टिब्रेट्स में देखें तो फिशेस के अलावा आप एम्फीबियन ले लो, रेप्टाइल ले लो, आप बर्ड्स ले लो, मैमल ले लो, ये चारों के चारों टेट्रापोडा होते हैं। टेट्रापॉड से हमारा मतलब है एक ऐसा एनिमल, एक ऐसा वर्टिब्रेट जिसके पास टू पेयर ऑफ लिम्स है, उसके पास फोर लिम्स होते हैं, दो फोर लिम्ब और दो हाइंड लिम्ब। अब हाँ, अलग-अलग ग्रुप्स में अलग तरह से चेंज हो गए हैं। जैसे बर्ड्स के जो फोर लिम्ब है, असल में उनके पास ये विंग्स के रूप में होते हैं उड़ने के लिए, और वैसे ही अपने अपने हैबिटेट में, अपने अपनी सराउंडिंग्स में रहने के लिए सबने अपने लिम्स को बदल रखा है। Evolution के दौरान ये लिम्स भी उसी हिसाब से चेंज हो गए हैं कि जो सर्वाइव करने में उनकी मदद करे। जैसे स्नेक को ही ले लो, स्नेक भी रेप्टाइल में आता है, रेप्टाइल तो एक टेट्रापॉड ही होता है, लेकिन स्नेक के चारों ही लिम्स का आज कहीं नामो निशान नहीं है, क्योंकि लिम्स के बिना ही चलना उसने सीख लिया है। तो अगर हम दूर से देखते हैं तो ये चारों ऑर्गेनिज्म जिनका नाम हमें दिया गया, एक तरफ वेल, फिर हमारे पास बैट, फिर चीटा और ह्यूमन बीइंग, आपस में काफ़ी अलग-अलग हैं, लेकिन हाँ इनका क्लोज रिश्ता तो है क्योंकि ये सब एक ही क्लास में हैं, सभी मैमल्स हैं। Now they share similarities in the bones of fore limbs. आप इनकी अगर फोर लिम्स को दूर से देखोगे या अगर पास से भी ऑब्जर्व करोगे तो उसका फंक्शन आज अलग-अलग हो चुका है। वेल जो है अपने फोर लिम्ब को स्विम करने के लिए यूज़ करती है। बैट क्या है? बैट हमारे मैमल्स के अंदर एक ऐसा ऑर्डर है जो उड़ने वाले मैमल्स होते हैं, तो ये उड़ने के लिए अपने फोर लिम्ब को यूज़ करते हैं। चीता बहुत तेज़ी से भागने के लिए अपने फोर लिम्स का यूज़ करता है, जबकि ह्यूमन बींग्स तो अपने फोर लिम्स को, अपने हैंड्स को पता नहीं कौन सी कौन सी कॉम्प्लिकेटेड एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने के लिए आज यूज़ करने लगे हैं। तो फंक्शन चारों का ही अलग-अलग है, क्योंकि चारों को अलग-अलग हैबिटेट में रहना था, चारों को अलग-अलग जगह में एडजस्ट करके रहने के लिए कोई ना कोई हिसाब किताब बिठाना था, इसीलिए क्लोजली रिलेटेड होने के बावजूद भी आज उनके फोर लिम्स एक दूसरे से इतने अलग नज़र आते हैं कि हम कह ही नहीं सकते कि इसमें सिमिलैरिटी होगी। लेकिन अगर हम अंदर से उसकी एनाटमी देखें, उसमें एक ही जैसी हड्डियाँ हमको मिलती हैं और ये बोन्स का जो सिमिलर पैटर्न हमें इतने अलग ऑर्गेनिज्म की फोरलिम्ब में नज़र आ रहा है, इसी से हम ये अंदाज़ा लगाते हैं कि हाँ, चाहे आज कितने भी अलग हो गए हों, लेकिन ये आपस में क्लोजली रिलेटेड ज़रूर हैं। Though these forelimbs perform different functions in these animals, they have similar anatomical structure. सब में वही humerus, radius, ulna, carpal, metacarpal और phalanges हमको नजर आएंगे, जैसे कि हमारे हाथ में मिलते हैं। So these animals, the same structure developed along different directions due to adaptation to different needs. अब उनको अलग-अलग जगह में रहना था, तो वहाँ पर एडजस्ट करने के लिए डिफरेंट टाइप के फोर लिम्ब Evolution के दौरान उनके बन गए। लेकिन अगर आप डेप्थ में जाके उसकी एनाटमी देखोगे, अगर उनके फोर लिम्स की हड्डियाँ देखोगे, तो वो आज भी सिमिलर हैं।
तो इतना अलग होने के बावजूद भी, फंक्शन बिल्कुल डिफरेंट होने के बावजूद भी, जो हमें ये एनाटमी में, जो हमें ये बोन्स में सिमिलैरिटी दिख रही है, इससे हमें पता लगता है कि ये ऑर्गेनिजम्स आपस में क्लोजली रिलेटेड हैं। तो ये डाइवर्जेंट Evolution का एक एग्जाम्पल हो जाता है। डाइवर्जेंट मतलब एक ही जगह से निकले लेकिन फिर एक दूसरे से बहुत दूर दूर चले गए, यानी दूर दूर इन द सेंस कि डिफरेंट सिलेक्शन प्रेशर्स फेस करने की वजह से अलग-अलग जगह में रहना था, इस वजह से उन्होंने अपने Evolution की प्रोसेस को भी अलग-अलग दिशा दे दी और इसीलिए आज ये लिविंग ऑर्गेनिज्म आपस में इतने क्लोजली रिलेटेड होने के बावजूद भी एक दूसरे से इतने डिफरेंट हैं। तो अब इनके पास ऐसे स्ट्रक्चर हो गए हैं जो फंडामेंटली तो सिमिलर थे, वही हड्डियाँ इनकी फोरलिम्ब में पाई जाती हैं, अब चाहे वो उसको यूज़ करके तैर रहे हैं, उड़ रहे हैं या सिलाई बुनाई कर रहे हैं, तो हड्डियों का पैटर्न वही है। और ऐसे स्ट्रक्चर्स को जिनका फंक्शन अलग-अलग हो चुका है over the long period of time, function अब उनका अलग-अलग है, डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म करने के लिए उनको यूज़ किया जा रहा है, लेकिन फिर भी फंडामेंटल स्ट्रक्चर सिमिलर है, ओरिजिन एक ही है, ऐसे स्ट्रक्चर्स को हम होमोलोगस स्ट्रक्चर्स कहते हैं। तो होमोलोगस स्ट्रक्चर मतलब कि ओरिजिन एक ही है, हमारी एनाटमी में सिमिलैरिटी है, लेकिन फंक्शन अब अलग-अलग हो चुका है क्योंकि यहाँ पर हुआ डाइवर्जेंट Evolution. एक ही जगह से निकले, एक ही एंसेस्टर से निकले, लेकिन एवोल्यूशनरी प्रोसेस अलग-अलग दिशा में चली गई, एक दूसरे से डाइवर्ज हो गए। So we have to remember this कि डाइवर्जेंट Evolution के बाद हमको होमोलोगस स्ट्रक्चर्स मिलते हैं जिनका ओरिजिन एक होने के बावजूद फंक्शन अलग हो चुका है। जैसे कि यहाँ पर डिफरेंट मैमल्स की फोर लिम्स का एग्जाम्पल लेकर हम देखते हैं। अगर हम ऐसे ही वर्टिब्रेट का हार्ट और ब्रेन भी देखेंगे तो एक दूसरे से काफ़ी अलग हमको दिखेगा, लेकिन फंडामेंटली अगर हम उसकी एनाटॉमी को ऑब्जर्व करेंगे तो उसमें काफ़ी सिमिलैरिटी होगी। अच्छा, ये तो बात हो रही थी एनिमल्स की। अगर प्लांट में हम ऐसा ही सिमिलर एग्जाम्पल लें तो बोगनविलिया का थॉर्न और कुकुरबिटा का टेंड्रिल होमोलोगी को रिप्रेजेंट करता है। क्यों भाई? जरा मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स वाला चैप्टर याद करो, उसमें आपको बताया जाता है कि जो एक्सिलरी बड्स होती हैं जो स्टेम में पाई जाती हैं वो अलग-अलग तरह की मॉडिफिकेशन शो करती हैं। तो सिट्रस और बोगनविलिया का एग्जाम्पल आपको दिया जाता है ऐसी स्टेम मॉडिफिकेशन के लिए जहां पर एक्सिलरी बड एक कांटा बन चुकी है, एक वुडी पॉइंटेड स्ट्रक्चर के रूप में वो मॉडिफाई हो गई है जिसको हमने थॉर्न कहा। और ये स्ट्रक्चर प्लांट में डिफेंस के लिए काम आता है, प्रोटेक्ट करने के लिए काम आता है, ताकि कोई भी जानवर आता हुआ, टहलता हुआ आसानी से उस प्लांट को खा ना जाए। एक बार कांटे दिखेंगे तो सोच के खाएगा। तो इसीलिए डिफेंस के लिए, प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर स्टेम की मॉडिफिकेशन यूज हो रही है बोगनविलिया के केस में। जबकि कुकुरबिट्स के केस में जो हमारे वाटरमेलन हो गए, ये मेलन्स हैं, क्यूकम्बर्स हैं, ये सारे प्लांट्स हैं, इनके केस में आप देखोगे कि वही स्टेम मॉडिफिकेशन, वही एक्सिलरी बड एक पतला सा टेंड्रिल बना देती है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बना देती है, जो कि अब प्रोटेक्शन का नहीं सपोर्ट का काम कर रहा है। तो देखो यहाँ पर भी बात वही हुई कि दोनों ही चीज़ें, चाहे वो थॉर्न हो, कांटा हो या फिर वो टेंड्रिल हो, बने ये स्टेम के मॉडिफिकेशन से ही हैं, एक्सिलरी बड के मॉडिफिकेशन से ही हैं। लेकिन अब देखो हमारे बोगनविलिया प्लांट को ज़रूरत थी प्रोटेक्शन की, हमारे कुकुरबिटा को ज़रूरत थी सपोर्ट की, क्योंकि उसके पास मोटा तना नहीं था, कैसे उगेगा, अपनी ग्रोथ को किस तरह से सपोर्ट करेगा। तो अपनी अपनी ज़रूरत के हिसाब से उन्होंने अपने स्टेम की मॉडिफिकेशन कर दी, लेकिन जाकर देखोगे तो हैं दोनों स्ट्रक्चर्स कहाँ से बने हुए, स्टेम से बने हुए। तो वही बात हो गई, फंक्शन अलग अलग, एक का फंक्शन प्रोटेक्शन का, एक का फंक्शन सपोर्ट देने का, लेकिन ओरिजिन दोनों का एक ही है, दोनों बने स्टेम की मॉडिफिकेशन से ही हैं। Now homology is based on divergent evolution, whereas analogy refers to a situation exactly opposite. अभी हमने क्या बोला, हम ये बात कर रहे थे कि आपस में क्लोजली रिलेटेड थे, एक ही जगह से निकले थे, एक ही कॉमन एंसेस्टर में से बने थे, लेकिन समय के साथ कुछ ऐसे चेंजेस आए कि उन परिस्थितियों के साथ डील करने के लिए वो एक दूसरे से आज काफ़ी डिसिमिलर हो चुके हैं। लेकिन कई बार हम इसका उल्टा भी देखते हैं, हम देखते हैं कि आपस में दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, कोई रिलेशन नहीं है, बिल्कुल क्लोजली रिलेटेड ऑर्गेनिज्म नहीं है, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप उनमें ज़्यादा है ही नहीं, लेकिन फिर भी आपस में इतने सिमिलर हो चुके हैं कि उनको देख के लगता ही नहीं है कि आपस में ये रिलेटेड नहीं होंगे। वैसे एग्जाम्पल इसमें आपको दे सकते हैं, अगर एनिमल्स की हम बात करें, wings of butterfly and bird. अब देखो बर्ड और बटरफ्लाई दोनों के विंग्स को अगर आप देखो, फंक्शन उनका सिमिलर ही है, उड़ने में ही हेल्प कर रहे हैं। बेसिक प्रिंसिपल भी वही है कि उड़ने में हमें ऑर्गेनिज्म को लिफ्ट करने में, एनिमल की बॉडी को हवा में रखने के लिए, एयरबॉर्न रखने के लिए एक बड़ा सा सरफेस एरिया देना है। तो वही काम एक तितली का पंख कर रहा है और वही काम एक बर्ड का विंग कर रहा है। लेकिन असल में अगर आप इसकी एनाटॉमी कंपेयर करोगे तो दोनों स्ट्रक्चर में कोई सिमिलैरिटी नहीं है, उनकी एनाटॉमी बिल्कुल भी सिमिलर नहीं होगी। तो जैसे होमोलोगी में हमने देखा था कि ओरिजिन एक था लेकिन फंक्शन अलग हो गया था, हम यहाँ पर कई ऑर्गेनिज्म में ये भी देखते हैं कि इसका बिल्कुल उल्टा, फंक्शन तो एक ही कर रहे हैं लेकिन ओरिजिन उनका आपस में बिल्कुल भी मिलता जुलता नहीं है। तो इस तरह के स्ट्रक्चर्स को हम एनालोगस स्ट्रक्चर कह देते हैं और ये कन्वर्जेंट Evolution की वजह से बने हैं। Different structures evolving for the same function and hence having similarity. उनमें सिमिलैरिटी सिर्फ इसीलिए है क्योंकि दोनों को एक ही जगह पे रहना था या दोनों को एक ही काम करना था, तो इस हिसाब से उन्होंने अपने Evolution की प्रोसेस को ढाल लिया, अपनी बॉडी में मॉडिफिकेशंस कर ली, लेकिन असल में आपस में उनका कोई रिलेशनशिप नहीं है। जैसे कि बटरफ्लाई क्या है, इंसेक्ट है, और हमारी बर्ड क्या है, बर्ड है एक वर्टिब्रेट। बिल्कुल ही एनिमल किंगडम में दूर दूर का रिश्ता इनका नहीं बैठता है। So other examples of analogy are eye of octopus and mammal. अब ऑक्टोपस एक मोलस्क और मैमल तो हमारा कॉर्डेट है। उसी तरह से पेंगुइन का फ्लिपर देखो और डॉल्फिन का फ्लिपर देखो, काम तो दोनों एक ही कर रहे हैं, दोनों तैरने में मदद कर रहे हैं, लेकिन पेंगुइन क्योंकि एक बर्ड है और डॉल्फिन है एक मैमल, तो दोनों का अंदर का स्ट्रक्चर एक दूसरे से काफ़ी डिसिमिलर होगा। One can say that it is the similar habitat that has resulted In selection of similar adaptive features in different groups of organisms but toward the same function. इसी चीज़ का एग्जाम्पल अगर प्लांट में लोगे तो आप शकरकंदी और आलू को देख लो, क्या है, एक को पटेटो कहते हैं, एक को स्वीट पटेटो कहते हैं, दोनों में ज़्यादा अंतर नहीं है, दोनों को वेजिटेबल के रूप में यूज़ किया जाता है, दोनों कार्बोहाइड्रेट्स में बहुत रिच होते हैं, दोनों बहुत न्यूट्रिशियस होते हैं, लेकिन असल में आलू जो है वो स्टेम की मॉडिफिकेशन से बना है और हमारी शकरकंदी होती है एक मॉडिफाइड एडवेंटिशियस रूट। तो एक रूट सिस्टम का मॉडिफिकेशन है, दूसरा हमारे स्टेम का मॉडिफिकेशन है। लेकिन देखो फूड स्टोरेज के लिए एक ही फंक्शन परफॉर्म करने के लिए दोनों इस तरह से अडेप्ट हो गए हैं, दोनों इस तरह से मॉडिफाई हो गए हैं कि अब शकरकंदी और आलू के स्ट्रक्चर में दोनों ही स्वॉलन से हैं, मोटे से हैं, खाना स्टोर करके रख रहे हैं, तो कोई खास अंतर नहीं है। तो ये हमारे पास कॉन्सेप्ट्स हो गए होमोलोगी और एनालोगी के। ये बात हम अपने ध्यान में रखेंगे। होमोलोगी मतलब एक ही ओरिजिन लेकिन अलग-अलग फंक्शन की वजह से डिसिमिलर हो गए। एनालोगी मतलब बिल्कुल अलग ओरिजिन लेकिन एक ही काम करने के लिए, एक ही फंक्शन परफॉर्म करने के लिए वो सिमिलर हो गए। In the same line of argument, similarities in proteins and genes performing a given function among diverse organisms give clues to common ancestry. तो ये तो एग्जाम्पल्स हमने इसीलिए लिए क्योंकि एनिमल्स के ये फीचर्स हमको साफ-साफ नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर हम प्रोटीन्स और जीन्स के लेवल पे जाएं, मॉलिक्यूलर लेवल पे भी जाके सिमिलैरिटीज़ देखें, तो हम ऐसा ही देखते हैं कि जितनी सिमिलैरिटीज़ उतना ही क्लोज एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप आपस में होता है और कॉमन एंसेस्ट्री उतनी ही रिसेंट होती है। These biochemical similarities point to the same shared ancestry as structural similarities among diverse organisms. Now, man has bred selected plants and animals for agriculture, horticulture, sport or security. Man has domesticated many wild animals and crops. This intensive breeding program has created breeds that differ from other breeds, but still are of the same group. It is argued that if within hundreds of years man could create new breeds, could not nature have done the same over millions of years? तो देखो, नेचर नेचुरल सिलेक्शन कर रही है और हम भी अपनी तरफ से आर्टिफिशियल सिलेक्शन करने में कमी छोड़ते नहीं हैं। नेचर किसके लिए सेलेक्ट करती है? नेचर सेलेक्ट करती है उसे जो ज़्यादा फिट होता है, जो ज़्यादा सर्वाइव कर पाता है। लेकिन हम किसे सेलेक्ट करते हैं? हम उस प्लांट या एनिमल को सेलेक्ट करते हैं जो हमको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा देगा। तो देखो, वैसे तो हमारे पास शुरू-शुरू में वाइल्ड एनिमल्स और प्लांट्स ही थे, हम भी जंगलों में ही थे, लेकिन धीरे-धीरे उनको डोमेस्टिकेट करके हमारी मर्जी के कैरेक्टरिस्टिक्स जो शो कर रहा है, हमें जो जितना फ़ायदा दे रहा है, उस हिसाब से हमने उनमें ऐसे ब्रीडिंग प्रोग्राम्स चलाए कि अब हम अपनी पसंद की ब्रीड्स क्रिएट कर चुके हैं। देखो, अब हमें एक ऐसी क्रॉप चाहिए, एक ऐसा प्लांट चाहिए जो बढ़िया यील्ड दे, जिसमें खूब सारे फल लगें, और हमें ये भी चाहिए कि वो थोड़ा रेजिस्टेंट हो, आसानी से उसमें हमें लॉस ना हो, आसानी से उसमें कीड़ा ना लगे, कोई बीमारी ना लगे। तो ये हम जान गए थे काफ़ी शुरू में ही कि अगर हम किसी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म को लेते हैं तो आगे जाके जो यंग वंस वो प्रोड्यूस करता है ना, वो भी उसी के जैसे सिमिलर होते हैं। तो ऐसे ही डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स शो करने वाले प्लांट्स और एनिमल्स को हम आपस में ब्रीड करते चले गए। जैसे एनिमल्स की अगर बात करें, हमारे पास पहले क्या था, वुल्फ था। अब हमें एक ऐसा एनिमल चाहिए था जो हमारे घर पे रहे, जो हमारे साथ फ्रेंडली हो, जो उतना डोसाइल भी हो कि डोमेस्टिकेट हो सके, हम उसको अपने पास रख सकें। तो अब वुल्फ में से ही धीरे धीरे अपनी पसंद के वुल्फ चुनते चुनते हमने ऐसा ब्रीडिंग प्रोग्राम चला दिया कि आज हमारे पास जो डॉग्स हैं वो दूर दूर तक भी वुल्फ से सिमिलर नहीं लगते, लेकिन असल में बने वो वुल्फ से ही आर्टिफिशियल ब्रीडिंग प्रोग्राम की वजह से हैं। तो जब ह्यूमन बींग्स अपनी मर्जी का ब्रीडिंग प्रोग्राम चला के अपने फ़ायदे के प्लांट्स और एनिमल्स बनाने के लिए सिर्फ कुछ थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स में वुल्फ से और एक छोटा सा पमेरियन कुत्ता बना सकते हैं, तो क्या nature over millions of years earth की हिस्ट्री में ऐसे चेंजेस लिविंग ऑर्गेनिजम्स में नहीं ला पाया होगा? बस अंतर यही है कि हम इन चेंजेस को ला रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए, अपने बेनिफिट के लिए, और नेचर फिटनेस के लिए नेचुरल सिलेक्शन करती है। तो Another interesting observation supporting evolution by natural selection comes from England. अच्छा, अभी तक जो हम देख रहे थे एनालॉगी होमोलॉगी, इसमें हम जो ऑर्गेनिज्म हमारे सामने है उसकी एनाटॉमी को ऑब्जर्व कर रहे थे। हाँ, आपस में सिमिलर है तो समझ लो कि क्लोजली रिलेटेड है, आपस में सिमिलर नहीं है तो समझ लो कि वो सेम फंक्शन परफॉर्म करने के लिए सिमिलर प्रेशर फेस करने की वजह से एक दूसरे के साथ सिमिलर हो गए हैं। जैसे कि अगर आपके स्कूल में यूनिफॉर्म होती है, अब वैसे घर पे तो सब अलग-अलग कपड़े पहनना पसंद करते हैं, किसी का फेवरेट कलर ब्लैक है तो किसी को रोज़ रंग बिरंगे कपड़े पहनने हैं, किसी को सलवार कमीज़ पहननी है तो किसी को जीन्स पहननी है, लेकिन स्कूल में जाके तो सबको एक ही यूनिफॉर्म पहननी पड़ती है। तो इसको आप ऐसा ही एक एवोल्यूशनरी चेंज समझो कि वैसे तो सब एक दूसरे से अलग-अलग थे, यानी ओरिजिन सबका अलग, लेकिन वहाँ पर जाकर क्योंकि एक ही प्रेशर फेस किया, वहाँ पर जाकर एक ही मास्टर जी मिले जिन्होंने कहा कि यही यूनिफॉर्म पहननी है, तो सबने एक जैसे कपड़े पहन लिए। ओरिजिन अलग होने के बावजूद भी जो है एक ही काम कर रहे हैं, एक ही फंक्शन कर रहे हैं। तो ये हमारे पास जिस तरह से हमारी डेली लाइफ में एग्जाम्पल होता है ना, एक ही जगह पर जाकर एक ही काम करना पड़ता है, एक सिचुएशन के साथ एक ही तरह से डील करना पड़ता है, चा-, चाहे आप पर्सनली कितने भी अलग इंसान हो, उसी तरह से लाइफ फॉर्म्स ने भी सर्वाइव करने के लिए, सर्वाइवल के लिए इसी तरह की कैरेक्टरिस्टिक्स शो किए हैं जो कि उनके सर्वाइवल के चांस को बढ़ा देंगे। नाउ अब तक तो हम देख रहे थे कि लिविंग ऑर्गेनिज्म को देख के अंदाज़ा लगाएं कि चलो ये आपस में क्लोजली रिलेटेड है, कॉमन एंसेस्टर इनका होगा या नहीं होगा, लेकिन असल में ह्यूमन बींग्स ने अपने आंखों के सामने भी Evolution का एक एग्जाम्पल नोटिस किया है जिसके बारे में हम आज डिस्कस करते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखो क्या हुआ कि पहले तो उतनी फैक्ट्रियाँ नहीं थी, जब इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुई थी तब कोई खास पोल्यूशन भी नहीं था, तो उस समय पर जो नेचुरल इकोसिस्टम्स थे वो काफ़ी फ्री रहते थे, वो काफ़ी कंटेमिनेशन से मुक्त रहते थे, और एयर पोल्यूशन तो उस टाइम पे समझो ना के बराबर, थोड़ा बहुत वोल्केनिक इरप्शन की वजह से या किसी चीज़ की वजह से एयर में डस्ट वगैरह या स्मोक आता होगा, अदरवाइज ह्यूमन बींग्स की एक्टिविटीज़ की वजह से एयर की क्वालिटी उतनी नहीं गिरी थी जितनी कि आज की डेट में गिर गई है।
So this example comes from England in a collection of moth made in 1850s. अब वहाँ पर रहते थे मॉथ, मॉथ मतलब जो पतंगे होते हैं। अब उसमें हमें दो तरह की वैरायटी मिलती थी, एक काले कलर के होते थे, डार्क कलर के, और एक होते थे सफ़ेद कलर के, एकदम ही लाइट कलर के। तो बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन, इससे पहले कि खूब सारी फैक्ट्रियाँ वगैरह बनी, it was observed that there were more white winged moth on trees than the dark winged और मेलानाइज्ड मॉथ। मेलानाइज्ड किसको बोला? जो डार्क कलर का है उसी को मेलानाइज्ड बोल दिया। तो अब इंडस्ट्रियलाइजेशन से पहले क्या देखा गया कि उन मॉथ में जो लाइट कलर के थे, सफ़ेद कलर के थे, वो ज़्यादा थे और काले वाले, मेलानाइज्ड वाले कम थे। However, in the collection carried out from the same area, but after industrialization, 1920 में जब उन मॉथ को देखा गया तो ये जो पासा था वो पलट चुका था। The dark winged moths in the same area were more in number and the proportion was reversed. White color का नंबर घट गया, ब्लैक कलर का नंबर बढ़ गया। और इसका कारण क्या रहा? इसका कारण रहा नेचुरल सिलेक्शन। हालांकि वो नेचुरल सिलेक्शन ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से ही हुआ था। The explanation put forth for this observation was predators will spot a moth against a contrasting background. तो पहले सफ़ेद वालों को क्या फ़ायदा था, सफ़ेद वालों की फिटनेस क्यों ज़्यादा थी? क्योंकि पहले जो पेड़ों का तना था जिस पे उसको बैठना था वो लाइकन से कवर्ड रहता था और लाइकन्स काफ़ी लाइट कलर के होते थे। तो अब ऐसे में सफ़ेद वाला जब उस लाइकन पे बैठेगा तो उसको कोई नहीं देख पाएगा, वो आराम से छुपा बैठा रहेगा। लेकिन डार्क कलर वाला मॉथ जब उस लाइट कलर के बैकग्राउंड पे बैठेगा तो आसानी से कोई भी उसको प्रेडेटर देख लेगा और उठा के ले जाएगा। तो प्रेडेटर्स के लिए उसको स्पॉट करना आसान था, इसीलिए काले वालों की फिटनेस कम थी, उनका नंबर भी कम था, वाइट वाले मौज में रह रहे थे। लेकिन इसके बाद क्या हुआ, during the post industrialisation period खूब सारा धुआं फैक्ट्रियों में से निकल कर आया, चारों तरफ पोल्यूशन हो गया। उस समय तो ह्यूमन बींग्स को पता भी नहीं था कि इस तरह से एयर पॉल्यूट हो सकती है। यही लग रहा था कि आराम से फैक्ट्रियाँ बनाओ, उसमें बढ़िया बढ़िया सामान बनाओ और उसको यूज़ करो। तो उस टाइम पे कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस भी नहीं थे। अब इतना सारा धुआं फैक्ट्रियों से निकला कि उस धुएं से, कार्बन से, स्मोक और सूट से जो हमारे लाइकन्स थे उनकी ग्रोथ कम हो गई। लाइकन्स तो पॉल्यूटेड जगह में उगते नहीं है। Now under this condition, the white-winged moth did not survive due to predators. Dark-winged or melanized moth survived. क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन से पहले there was thick growth of almost white-colored lichen that covered the bark of trees. In that background, the white-winged moth survived, but the dark-colored moth were picked out by predators. Now, moths that were able to camouflage themselves, that is, hide in the background, survived. This understanding is supported by the fact that in areas where industrialization did not occur, in rural areas, the count of melanic moths was low. This showed that in mixed population, those that can better adapt survive and increase in population size. Remember that no variant is completely wiped out. तो यहाँ पर यही बताना चाह रहा है कि पहले तो जो सफ़ेद बैकग्राउंड पे लाइट कलर वाले मॉथ बैठे रहते थे वो आराम से प्रेडेटर से बच जाते थे। अब बाद में वाइट कलर के लाइकन पोल्यूशन की वजह से हट गए और वहाँ पर काला काला कार्बन जम गया। अब उस पर वाइट कलर के मॉथ को देखना, उसको स्पॉट करना, उसको पकड़ के ले जाना ज़्यादा आसान हो गया और ब्लैक वाले अपने यहाँ पर एडवांटेज ले रहे थे। तो अब इस बदलती सिचुएशन में जो वाइट वाले की फिटनेस थी वो तो हट गई, वो अब ज़्यादा वल्नरेबल हो गया और ब्लैक वाले की फिटनेस बढ़ गई और उसी हिसाब से उनकी पॉपुलेशंस भी बढ़ती चली गई। और अपनी आँखों के सामने evolution का ये एग्जाम्पल हमने देखा कि पहले वाइट वाले के पास ज़्यादा फिटनेस थी तो उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा थी, लेकिन समय के साथ जैसे जैसे उसकी एडवांटेज कम हुई, ब्लैक वाले की फिटनेस बढ़ी, ब्लैक वाला प्रेडेटर से बचने में ज़्यादा समर्थ हो गया, वैसे ही उसकी पॉपुलेशन भी बढ़ती चली गई। और जिन रूरल एरियाज़ में ज़्यादा कुछ फैक्ट्री वैक्ट्री नहीं थी, जहाँ पर पोल्यूशन नहीं था, वहाँ पर अभी भी वाइट वालों का नंबर ही ज़्यादा था। तो हमें साफ-साफ ये जो मेलानाइजेशन ऑफ मॉथ का एग्जाम्पल है, इंग्लैंड में जो मॉथ्स की पॉपुलेशन में आने वाला चेंज देखा गया इतने छोटे समय में, ये evolution का एक बहुत ही सॉलिड सबूत हमारी आँखों के सामने हमको नजर आता है। ऐसे ही ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से एवोल्यूशनरी चेंजेस होते रहते हैं। हर्बिसाइड, पेस्टिसाइड वगैरह, they have only resulted in selection of resistant varieties in much lesser time scale. जैसे कि अगर आप डीडीटी का एग्जाम्पल लो, पहले डीडीटी दवाई बनाई गई थी मच्छरों को मारने के लिए, लेकिन अब उसको यूज़ नहीं करते हैं। एक तो वो बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है, नेचुरल इकोसिस्टम्स में अक्यूमुलेट होती रहती है, लिविंग ऑर्गेनिज्म को नुकसान पहुंचाती रहती है। और दूसरी चीज़, अब evolution की प्रोसेस से हुआ क्या है भाई, सारी मच्छरों की पॉपुलेशन में ज़्यादातर तो मर जाते थे, लेकिन एक आध ऐसे भी होंगे तगड़े वाले जिनको डीडीटी से उतना असर नहीं पड़ा। अब क्या हुआ, जिन पे भी डीडीटी हमने स्प्रे किया उसमें से जो डीडीटी से मर गए वो तो मर गए, अब जिसने सर्वाइव किया वो आगे रिप्रोड्यूस करेगा। और आने वाली जनरेशन्स में मच्छरों ने ऐसा एवोल्यूशनरी चेंज दिखाया कि सिर्फ जो डीडीटी के अगेंस्ट रेजिस्टेंस शो करता है, जो डीडीटी से ज़्यादा आसानी से नहीं मरता, उन्होंने ही आगे रिप्रोड्यूस किया और आने वाली मच्छरों की जनरेशन्स डीडीटी के अगेंस्ट रेजिस्टेंट हो गई। तो अब पुरानी दवाइयाँ, चाहे अब वो हर्बिसाइड हो, पेस्टिसाइड हो, इंसेक्टिसाइड हो, उतनी असरदार क्यों नहीं रहती? क्योंकि एवोल्यूशनरी प्रोसेस के दौरान उन ऑर्गेनिजम्स ने सिर्फ जिनमें फिटनेस थी, जिनमें उस दवाई के सामने भी सर्वाइव करने की एबिलिटी थी, उन्हीं की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी है। So this has resulted in selection of resistant varieties. This is also true for microbes against which we employ antibiotics. जैसे बैक्टीरिया वगैरह को मारने के लिए एंटीबायोटिक दवाइयाँ यूज़ करते हैं। तो अब हमारे पास इतने कम समय में ऐसे माइक्रोब्स के स्ट्रेन सामने आ गए हैं जो कि किसी भी एंटीबायोटिक से नहीं मरते। इसीलिए आजकल डिजीजेस को ट्रीट करना हमारे लिए और मुश्किल होता चला जा रहा है। Hence, resistant organisms and cells are appearing in a time scale of months or years and not centuries. These are examples of evolution by anthropogenic action. तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से ये evolution हो रहा है। हालाँकि नेचुरल सिलेक्शन का मैकेनिज्म वही है जिसमें फिटनेस है, जिसमें सर्वाइव करने की एबिलिटी है, उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, लेकिन बढ़ क्यों रही है? एक ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से, और इसीलिए evolution इतना तेज़ है।
This also tells us that evolution is not a directed process in the sense of determinism. जैसा कि हमने देखा पहले evolution में किसकी जीत हो रही थी, लाइट कलर वाले मॉथ की, लेकिन जैसे ही कंडीशन थोड़ी बदली, जैसे ही लाइट कलर के लाइकन्स हट गए, वैसे ही अब फिटनेस किसकी बढ़ गई, हमारे ब्लैक कलर वाले मॉथ की। अब यहाँ पर evolution की प्रोसेस में, नेचुरल सिलेक्शन में जीत हो गई। तो यही बताया है, it's not a directed process, it is based on chance events in nature and chance mutation in the organism. कौन सी वेरिएशन हमको किस ऑर्गेनिज्म में नज़र आ जाए और किस समय पर वो उसके लिए बेनिफिशियल हो जाए, ये चांस की बात है। और इसीलिए evolution को पढ़ना हमारे लिए और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप में क्या होने वाला है ये हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। वहाँ पर कैसी कंडीशंस बनी, कैसे कैसे ऑर्गेनिजम्स थे और उन्होंने उन कंडीशंस को फेस करने के लिए कौन से कौन से मैकेनिज्म एम्प्लॉय किए, ये कहा नहीं जा सकता। और इसीलिए हर कहानी अलग होती है, उसकी शुरुआत भी अलग होती है और अंत भी, जैसा कि हमने मेलानाइज्ड मॉथ के केस में देखा। अब अगली बार एडेप्टिव रेडिएशन और डार्विन्स फिंचेस की बात करेंगे और biological evolution के लिए डार्विन के अलावा दूसरे लोगों ने क्या हमें थ्योरीज दी हैं इसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। चलिए मिलते हैं अगली बार।